Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली करंट अफेयर्स के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली प्लेलिस्ट भी मिलेगी करंट अफेयर्स की और ईयरली प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और साथ ही जो करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको, आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग-अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है जैसे सी सैट की आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और हिस्ट्री की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ नए-नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for IAS के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को झा सर खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जीएस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल जीरो से तैयारी करवाई जा रही है, झा सर खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for IAS की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for IAS, आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा। हेलो एवरीवन, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। Guys, हम कर रहे हैं Geography की NCERT क्लास टेंथ, और क्लास टेंथ की NCERT में हम चैप्टर टू पे पहुँचे थे। चैप्टर टू हम forest and wild life resources कर रहे थे। More than half of the chapter हम कवर अप कर चुके हैं, सिर्फ थोड़ा सा चैप्टर बचा है, वो आज हम वाइंड अप कर देंगे, उसको भी निपटा देंगे, राइट। तो हमने कितना जो भी चैप्टर अभी पढ़ा है, more than half of the chapter बहुत ईजी चैप्टर है, बेसिक चैप्टर है, but still it is important. तो एक छोटा सा फटाफट से within two to four minutes overview ले लेते हैं, उसके बाद अपने आगे का कंटिन्यू करके इस चैप्टर को आज वाइंड अप कर देंगे। So let's start with it. तो हमने क्या बात की थी कि इस प्लानट पे बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, या हम ह्यूमन बींग्स हैं। बहुत सारे हमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलते हैं जो कि इस प्लानट को शेयर करते हैं, और सभी की एग्जिस्टेंस अपनी अपनी जगह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी का अपना एक रोल है जो वो प्ले करते हैं इस एनवायरनमेंट में, ठीक है। तो सभी को कंजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। But as we have a tendency कि जो चीज़ें हमारे पास हैं उस जब तक हमारे पास होती हैं तब तक हम उनकी इंपॉर्टेंस नहीं समझते। तो हमने ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स या मान लीजिए प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं, हमने इनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया है, बहुत ज़्यादा हमने केयरलेसली इनको यूज़ किया है, जिसकी वजह से अब ये हमें अंडर स्ट्रेस देखने को मिल रहे हैं। तो क्योंकि हमारी इनसेंसिटिविटी की वजह से, तो अब इनको कंजर्व करने की ज़रूरत है, तो उस पर ध्यान देने की बात की जा रही है, ठीक है। तो क्योंकि अब इनके एक्सप्लॉयटेशन की वजह से जो हम लोगों ने किया है, ठीक है, उसकी वजह से क्या हुआ है कि काफ़ी सारे स्पीशीज़ ऐसे हैं जो कि खतरे में चले गए हैं, एंडेंजर्ड कैटेगरी में चले गए हैं, या फिर काफ़ी ऐसे भी हैं जो लुप्त हो चुके हैं जिनके बारे में हमें पता भी नहीं है, ठीक है, वो चले ही गए हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो उस बेसिस पे IUCN ने अपनी एक लिस्ट जारी करी थी जिसमें उन्होंने क्लासीफाई किया IUCN ने कि कौन कौन सी स्पीशीज़ हमें देखने को मिलते हैं, कैसे हम उनको कैटेगराइज कर सकते हैं। तो उन्होंने बताया एक नॉर्मल स्पीशीज़ होते हैं जिनकी पॉपुलेशन नॉर्मल है, जिसके लिए हमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए। एक होती है एंडेंजर्ड स्पीशीज़। एंडेंजर्ड स्पीशीज़ वो होते हैं जो कि खतरे में हैं, कि उनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम है, अगर अभी से अब मतलब it is a high time, अब बिल्कुल हाई टाइम है, अब इनको देखना ज़रूरी है, उन फैक्टर्स को रिड्यूस करना ज़रूरी है जिनकी वजह से ये पॉपुलेशन कम हो रही है, नहीं तो ये विलुप्त हो जाएगी। वो होते हैं एंडेंजर्ड स्पीशीज़। फिर होते हैं वल्नरेबल स्पीशीज़ जिनकी पॉपुलेशन अभी हमें देखने को तो मिल रही है लेकिन नॉर्मल पॉपुलेशन से वो कम है, कि अभी वो लाइमलाइट में आई है कि हाँ जो नॉर्मल पॉपुलेशन होनी चाहिए उससे कम है। अगर अभी इन पॉपुलेशन को कंजर्व करने पे ध्यान नहीं दिया तो ये धीरे धीरे थोड़े ही टाइम में एंडेंजर्ड कैटेगरी में चली जाएगी, खतरे में चली जाएगी और एंडेंजर्ड से फिर ये एक्सटिंक्ट भी हो सकती है। उसके बाद उन्होंने बताया रेयर स्पीशीज़। रेयर स्पीशीज़ वो हैं जो ऑलरेडी ही हमें काफ़ी मुश्किलों से देखने को मिलती है, अब काफ़ी कम पॉपुलेशन उनकी नॉर्मली एग्जिस्ट करती है। तो अब क्योंकि ऑलरेडी ही कम पॉपुलेशन है तो चाहे वो नॉर्मल है चाहे वो वल्नरेबल है, वो कम ही है, तो हमें उनको अभी से ही कंजर्व करना है, चाहे वो नॉर्मल पॉपुलेशन क्यों ना है, क्योंकि नॉर्मल में भी हमें काफ़ी कम देखने को मिल रहा है, तो उसको टाइम नहीं लगेगा वल्नरेबल एंडेंजर्ड कैटेगरी में जाने में, शिफ्ट होने में। ठीक है, उसके बाद हमने बात की थी एंडेमिक स्पीशीज़ की। एंडेमिक वो हैं जो कि कुछ बैरियर्स की वजह से एक ही जगह पे आइसोलेट होके रह जाते हैं, तो हमें एक पर्टिकुलर रीजन पे ही वो पाए जाते हैं। उसके बाद लास्ट थी हमारी एक्सटिंक्ट स्पीशीज़। एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ हमारी वो होती हैं जो कि विलुप्त हो चुकी हैं ऑलरेडी, ठीक है, जिनको हमें, जो हमें देखने को नहीं मिल रही है, चाहे अब एक लोकल एरिया से ही वो एक्सटिंक्ट हुई हैं, एक रीजन से एक्सटिंक्ट हुई हैं, एक कंट्री से हुई हैं, एक कॉन्टिनेंट पे से एग्जिस्ट हुई, एक्सटिंक्ट हुई हैं, या फिर ऑल टुगेदर वो पूरी की पूरी वर्ल्ड में से या पूरी अर्थ प्लानट पे से ही वो एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो ये आई यू सी एन की कुछ कैटेगराइजेशन थी। आफ्टर दैट हमने क्या बात की कि हम रिसोर्सेज जैसे यूज़ करते हैं, हम फॉरेस्ट और वाइल्ड वाइल्ड लाइफ से काफ़ी सारे रिसोर्सेज जो हम यूज़ करते हैं, तो अब वो यूज़ करने की वजह से क्या हो रहा है कि जिनके पास एक्सेस है वो कुछ पर्टिकुलर पीपल है जो उसको एक्सेस कर पा रहे हैं, और जिनके पास एक्सेस है वही उनका ज़्यादा कंजम्पशन कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है कि कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा उनके पास एक्सेस, एक्सेस है इनका, वो कंज्यूम कर रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो कंज्यूम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके पास एक्सेस नहीं है। That is rich and the poor, ठीक है, हैव्स एंड हैव नॉट्स। अब वो हैव्स एंड हैव नॉट्स में जो डिवाइड हुआ, अब उसकी वजह से क्या हुआ, क्योंकि कुछ लोगों के पास एक्सेस है तो उन्होंने ज़्यादा यूटिलाइजेशन कर लिया अपनी ग्रीड में, अपने लालच में, तो क्या हो रहा है कि बर्डन आया एनवायरनमेंट पे, फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ पे बर्डन आया, डिप्लीशन हुआ, तो उसका बर्डन भी रिच पे ज़्यादा नहीं पड़ा, उसका बर्डन भी किसको बियर करना पड़ा, पुअर को ही बियर करना पड़ा, क्योंकि जो एनवायरनमेंट डिग्रेड हो रहा है तो एनवायरनमेंट डिग्रेड होने की वजह से अब वो जो पुअर पीपल हैं, जैसे मान लीजिए जो कि फॉरेस्ट प्रोड्यूस पे डिपेंडेंट हैं, तो अब अगर फॉरेस्ट रिसोर्सेज डिप्लीट हो जाएंगे, ख़त्म होते चले जाएंगे, तो वो जो डिपेंडेंट है फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर ही एक्चुअल में तो वही ज़्यादा सफ़र करेंगे ना। तो वो पॉपुलेशन और जो पुअर हैं और जिनके पास ऑलरेडी साधन कम है, अब जो कम साधन है जिस पे वो जी रहे हैं, तो अब वो साधन भी ख़त्म हो जाएंगे तो फिर वो किस पे जिएंगे, तो वो सबसे ज़्यादा वो उस तरीके से अफेक्ट होते हैं। और ये जो डिप्लीशन है, जैसे कि लैंड डिग्रेड होती है, तो उसकी वजह से जो नेचुरल कैलामिटीज़ आती हैं, जैसे अगर ड्रॉट है या फिर फ्लड्स हैं, तो उसकी उसमें भी सबसे ज़्यादा एक पुअर पीपल ही, एक पुअर पर्सन ही सफ़र करता है, राइट। उसके बाद हमने क्या चीज़ें देखी थी, कि अब जो ये सफरिंग है, अब इस सफरिंग का इफेक्ट सबसे ज़्यादा किसके ऊपर आता है, विमेन के ऊपर, ठीक है, क्योंकि उनका जो काम है वो बढ़ जाता है, वो धीरे धीरे जैसे रिसोर्सेज उनके पास ख़त्म हो रहे हैं तो उनको ज़्यादा दूर जाना पड़ेगा रिसोर्सेज को कलेक्ट करने के लिए। जैसे कि पानी है, अगर पानी उनके आसपास के एरिया में ख़त्म हो गया तो उनको ज़्यादा दूर जाना पड़ेगा, तो उससे उनकी हेल्थ प्रॉब्लम्स आती है। और क्योंकि हमारे यहाँ पेट्रियार्कल सोसाइटी है तो पेट्रियार्कल सोसाइटी की वजह से विमेन के हेल्थ पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, उनकी प्रॉब्लम्स पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि पॉवर्टी, सबसे ज़्यादा पॉवर्टी पे इम्पैक्ट आता है, मतलब कि ज़्यादा लोग गरीबी की तरफ चले जाते हैं एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन की वजह से। तो इसीलिए अब क्या ज़रूरी है कि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को टाइमली कंजर्व किया जाए, इनको संरक्षित किया जाए ताकि किसी को भी नुकसान ना पहुंचे। फिर अब कंजर्व करना है तो किस तरीके से करना है, उनको कंजर्व इस तरीके से करना है कि उनकी जो पॉपुलेशन है और जो ज़रूरी है, मतलब जो ज़रूरत है कि क्योंकि हर एक चीज़ की, चाहे वो छोटे से छोटे इंसेक्ट ही क्यों नहीं है, उसकी भी इम्पोर्टेंस है, उसकी भी एक एग्जिस्टेंस और उसका एक रोल है जो वो एनवायरनमेंट में प्ले करता है। तो इन सबको समझते हुए अ, सरकार ने क्या किया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को लेकर आए, क्योंकि प्रोटेक्शन के प्रोग्राम्स लेके आने थे जिसमें उन्होंने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लेकर आए, जिसमें उन्होंने कुछ शेड्यूल्स बनाए और उन शेड्यूल्स में उन्होंने रखा कि कौन इस शेड्यूल में कौन कौन से तरीके की स्पीशीज़ आएंगी। तो उन तरीके की स्पीशीज़ को, जैसे हंटिंग नहीं हो सकती है, उन्होंने हंटिंग बैन कर दी, ट्रेड बैन कर दिया, ठीक है, और प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर दी उनको, लीगल प्रोटेक्शन। तो इस तरीके से उन्होंने उसको लेकर आए। फिर धीरे धीरे अब ये बेस बढ़ता चला गया, क्योंकि क्या हुआ कि अगले अगले जो भी अमेंडमेंट्स आए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो भी आए, उनमें इंसेक्ट्स भी ऐड किए, फिर उनमें प्लांट्स भी, प्लांट्स को भी ऐड किया गया। तो क्या हुआ, हर चीज़ की इंपॉर्टेंस को समझते हुए उनको वहाँ पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर दी गई, राइट। उसके बाद हमने बात की थी कि जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज है वो किस किस तरीके के होते हैं, कैसे उनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, एक तो रिजर्व्ड फॉरेस्ट है जिनको रिजर्व किया गया है कि मतलब इनका पूरा पूरे तरीके से यहाँ पे जो भी रिसोर्सेज है उनको संरक्षित करके रखना, उनको बचाना है हमें। एक थे प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कि जो उनको प्रोटेक्ट करते हैं, कि जो सरकार है, जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो उनको प्रोटेक्ट करता है कि जितने रिसोर्सेज है वो ज़्यादा डिप्लीट ना हो। और एक होते हैं अनक्लास्ड फॉरेस्ट। अनक्लास्ड कौन से होते हैं, जो कि किसी रिजर्व्ड और प्रोटेक्टेड की कैटेगरी में नहीं आते, जो दूसरे तरीके के फॉरेस्ट होते हैं और जो वेस्ट लैंड्स होती हैं वो इस कैटेगरी में हमारी आ जाती हैं, ठीक है। तो इतना हमने अपने लास्ट लेक्चर्स में पढ़ लिया था। अब हम अपना आगे का आज का लेक्चर कंटिन्यू करेंगे।
तो आज का हमारा टॉपिक है कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन, समुदाय और संरक्षण। Conservation strategies are not new in our country. कि जो संरक्षित करने की जो ये नीतियाँ हैं, जो स्ट्रैटेजीज हैं, वो कोई नई बात नहीं है कि हम इसमें फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की हम संरक्षण करने की बात कर रहे हैं, ये कोई नई नहीं है, ये पहले से ही चलती आ रही हैं। We often ignore that in India forest are also home to some of the traditional communities. ठीक है, अब हम ये चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये बात क्या है कि रियलिटी है और ये अ, याद रखने वाली बात है कि फॉरेस्ट सिर्फ अ, हम हमें जो लगता है कि हमें रिसोर्सेज मिल रहे हैं या पेड़ हैं वो हमें किसी चीज़ से हम एनवायरनमेंट अच्छा कर रहे हैं, एक हरियाली दे रहे हैं, एक फ्रेश एयर प्रोवाइड कर रहे हैं, सिर्फ ये चीज़ें पर्टिकुलर नहीं हैं। उसके अलावा क्या है कि ये कुछ लोगों के लिए घर है। जैसे अगर हम घर की बात करें तो हम बोल देते हैं कि अच्छा यहाँ पे एनिमल्स रहते हैं, बर्ड्स रहती हैं, बहुत सारे ऐसे स्पीशीज़ हैं, प्लांट्स हैं, वो जो वहाँ पे सर्वाइव करते हैं, तो उनका हैबिटेट है एक तरीके से। लेकिन सिर्फ उन्हीं का नहीं है, कुछ लोग भी ऐसे हैं, कम्युनिटीज़ ऐसी हैं जो कि इन फॉरेस्ट में रिसाइड करती हैं, उनका घर है ये, ठीक है, कुछ ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ का, जिनको हम ट्राइबल कम्युनिटीज़ कह देते हैं। In some areas of India local communities are struggling to conserve these habitats along with government officials, recognizing that only this will secure their own long-term livelihood. अब क्या चीज़ है, अब ये क्या बात कर रहे हैं कि जैसे हम अपने घर में रह रहे हैं, ठीक है, हमारा घर है, अब हमारा घर प्रॉपर रहे भाई, उसमें कोई रेनोवेशन कराने की ज़रूरत है, कहीं पे कुछ टूट फूट हो रही है तो उसको ठीक करना है, ठीक है, कोई इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसको ठीक करना है, जो भी चीज़ें हैं हमारे घर के, हमारे हाउस की रिपेयरिंग के लिए या रेनोवेशन के लिए, उसका ध्यान हम देंगे या फिर हमारे पड़ोसी देंगे या हमारी सरकार देगी प्रॉपरली, मतलब कौन ज़्यादा तरीके से इसका ध्यान दे पाएगा? ऑब्वियसली हम। जितना बेटर तरीके से हम अपने घर को अच्छा रख पाएंगे, उतना चाहे सरकार कितने भी इनिशिएटिव्स ले आए कि हमारे घर को अच्छा बनाने के लिए, वो इतना हमारे घर को अच्छा नहीं बना सकती जब तक हम उसको अच्छा बनाने पे काम नहीं करेंगे, ठीक है। या जितना बेटर तरीके से हम फोकस कर पाएंगे, हम अच्छा बना पाएंगे, उतना बेटर तरीके से कोई भी नहीं बना सकता। तो सिमिलर बात यहाँ पे क्या की जा रही है कि क्योंकि जो ये कम्युनिटीज़ हैं ये वहाँ पे रहती हैं, तो इनका घर है, वो फॉरेस्ट है जो, वो इनका घर है, तो जितने बेटर तरीके से ये उसको कंजर्व कर सकते हैं उतना बेटर तरीके से कोई भी नहीं कर सकता।
तो इसीलिए लोकल कम्युनिटीज़ जो वहाँ पे रहती हैं, वो जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं, सरकार उसको कंजर्व करने पे, फॉरेस्ट को संरक्षण, फॉरेस्ट का संरक्षण करने पे, उसको कंजर्व करने पे ध्यान देती है, बहुत सारे इनिशिएटिव्स लेके भी आती है। लेकिन उनके साथ वो सिर्फ अकेली काम नहीं करती, क्योंकि सरकार अकेले कभी भी इनको प्रोटेक्ट कर ही नहीं सकती। सरकार के साथ जो लोकल कम्युनिटीज़ वहाँ पे रिजाइड करती हैं, वो उस चीज़ पे उनका बहुत बड़ा, अ, हाथ है कि वो उस पे काम करते हैं ताकि वो अपने घर को बचा सके, अच्छा रख पाएँ लॉन्ग टर्म के लिए। ठीक है। इन सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान, अब ये point, point to be noted, Sariska tiger reserve कहाँ पे है? राजस्थान। और एक और हमने टाइगर रिजर्व की बात की थी, कौन सा था? बक्सा टाइगर रिजर्व, किधर था वो? वेस्ट बंगाल में। ठीक है। Villagers have fought against mining by citing the wild life protection act. अब क्या हुआ, जो सरिस्का टाइगर रिजर्व था तो वहाँ पे जो विलेजर्स रहते थे उन्होंने वहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज़ होने नहीं दी, उन्होंने वहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज़ को रोका। किस तरीके से रोका? उन्होंने इस चीज़ का हवाला देते हुए रोका कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत माइनिंग इन एरियाज़ में क्या है, बैन है, आप माइनिंग कर ही नहीं सकते। तो उन्होंने उस चीज़ को क्या कर दिया, रोक दिया। अब जितने प्रॉपर तरीके से वो रोक पाए, शायद उतने प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी नहीं रोक पाते। Obviously they have the, uh, power, वो रोक सकते हैं, लेकिन क्योंकि क्या है कि अगर जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उनको पता है ना, चाहे दिन में कोई आ रहा है चाहे रात में कोई आ रहा है, हर टाइम कोई भी आ रहा है, किसी भी लूप होल का यूज़ करके कोई आ रहा है, तो वहाँ पे वो पीपल सबसे पहले उनका पता लगा सकते हैं, क्योंकि वो लोग वहाँ पे ट्वेंटी फोर सेवन रह रहे हैं। तो उन लोगों का ये इन, अ, काम था, उन्होंने इतने अच्छे से ये काम किया कि उन्होंने वहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज़ को रोक दिया। In many areas villagers themselves are protecting habitats and explicitly rejecting government emplo-, uh, involvement. अब क्या कर रहे हैं, काफ़ी एरियाज पे ऐसा भी है कि जो विलेजर्स हैं वो खुद ही अपने घर को, अपने, अ, जो आसपास का एरिया है, एनवायरनमेंट को बचा रहे हैं, और उन्होंने साफ मना कर दिया कि हमें गवर्नमेंट की, सरकार की कोई भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, सरकार यहाँ पे इंटरवीन ना करे, सरकार की इंटरफेरेंस हमें नहीं चाहिए, हम अपने घर को, अपने एनवायरनमेंट को खुद बचा सकते हैं। तो वो खुद ही प्रयास कर रहे हैं, खुद ही वो बचा रहे हैं। वहाँ पे उन्होंने गवर्नमेंट को इंटरफेयर करने के लिए कम्प्लीटली मना कर दिया। The inhabitants of five villages in the Alwar district of Rajasthan have declared 1200 hectares of land as the Bhairodev Dakav Sanctuary, declaring their own set of rules and regulations which do not allow hunting and are protecting the wildlife against any outside encroachments.
अब अलवर डिस्ट्रिक्ट में पांच ऐसे विलेज हैं, मतलब पांच गांव के जो लोग हैं उन्होंने मिलके क्या किया, बारह सौ हेक्टेयर्स की जो फॉरेस्ट लैंड है उसको क्या डिक्लेयर कर दिया कि ये भैरवदेव दकाव सेंचुरी है। जैसे हम कहते थे ना सेंचुरी है, तो उन्होंने नाम दे दिया सेंचुरी है ये। तो ये जो सेंचुरी है इसमें क्या है कि किसी की भी बाहर की इन्वॉल्वमेंट या इंक्रोचमेंट नहीं होगी, कोई भी यहाँ पे एंटर नहीं कर सकता। वहाँ पे उनके खुद के अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं और उन रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से क्या है कि वहाँ पे हंटिंग नहीं हो सकती, वहाँ पे कोई भी बाहर का व्यक्ति एंटर नहीं कर सकता। तो वो क्या कर रहे हैं, वो खुद ही अपने हैबिटेट को, अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपने फॉरेस्ट को वो खुद ही प्रोटेक्ट कर रहे हैं। जैसे कि अगर हम कुछ ट्राइबल कम्युनिटीज़ की बात करें तो वो अपने आप को आइसोलेट करके रखते हैं, ठीक है। वो आइसोलेट अपने आप को किस तरीके से कि अगर उनके जो फॉरेस्ट एरिया है, जो उनका होम है बेसिकली, उसके आसपास भी अगर कोई जाता है तो वो उसको मार देते हैं, मतलब उस पर्सन का अता पता भी नहीं होता, कोई अगर वहाँ पे चला जाता है तो वो उसको मार देते हैं बिल्कुल। तो क्या चीज़ है कि वो अपने उसको खुद ही प्रोटेक्ट कर रहे हैं, वहाँ पे गवर्नमेंट की भी इंटरफेरेंस नहीं है। अगर वहाँ पे कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल भी जाता है उसके साथ भी यही करते हैं वो। उनके लिए कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल, कोई कॉमन पीपल कुछ नहीं है। उनके लिए क्या है कि आप हमारे इसके बाहर हैं, यहाँ पे हमारे अलावा कोई भी आएगा जाएगा नहीं। तो वो खुद ही प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपने एरिया को। The famous Chipko movement in the Himalayas has not only successfully resisted deforestation in several areas, but has also shown that community afforestation with indigenous species can be enormously successful. अब चिपको मूवमेंट बहुत फेमस मूवमेंट है, आप सभी को आई होप सो आप सभी को इस बारे में पता होगा। चिपको मूवमेंट जो हिमालयाज में चलाया गया था, चिपको आंदोलन, इसमें क्या था, वहाँ पे ट्रीज कट किए जा रहे थे, ठीक है, कुछ प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए, कुछ प्रोजेक्ट्स की वजह से वहाँ पे ट्रीज को कट करने की बात की जा रही थी, डिफॉरेस्टेशन की बात की जा रही थी। तो वहाँ पे लोगों ने क्या किया, वो जैसे हम कहते हैं ना कि हमारा रिश्ता है तो हम उनको बांध लेते हैं, तो उन्होंने क्या किया, वो सारे जो लोग थे वो पेड़ों से चिपक गए। तभी इसका नाम क्या है, चिपको मूवमेंट। चिपको, चिपक गए वो, वो पेड़ों से जाके चिपक गए कि अब काट के दिखाओ तुम पेड़। उन्होंने क्या किया, अपने हैबिटेट को बचाया है, अपने घर को बचाया। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने बहुत वास्ट लेवल पे उन्होंने क्या जवाब दिया कि तुम डिफॉरेस्टेशन करोगे ना, तुम पेड़ काटोगे ना, हम और पेड़ लगाएंगे। उन्होंने बहुत ही बड़े पैमाने पे बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने वहाँ पे पेड़ भी लगाए, एफॉरेस्टेशन किया उन्होंने बहुत वास्ट मैनर में।
Attempts to revive the traditional conservation methods or developing new methods of ecological farming are now widespread. ठीक है, अब ये, अ, कि जो हमारी ट्रेडिशनल मेथड्स हैं उनको संरक्षित रखना और नए नए इकोलॉजिकल फार्मिंग के लिए नए नए मेथड्स को डेवलप करना, ये अब आज बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है क्योंकि इसकी ज़रूरत अब महसूस हो रही है। Farmers and citizens groups like the Bij Bachao Andolan in Tehri and Navdanya have shown that adequate levels of diversified crop production without the use of synthetic chemicals are possible and economically viable. तो जो फार्मर्स और सिटीजन्स ग्रुप, सिटीजन ग्रुप्स हैं, जैसे कि, अ, बीज बचाओ आंदोलन है तेहरी और नवदन्या में, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने डाइवर्सिफाइड क्रॉप प्रोडक्शन किया, अलग-अलग तरीके की क्रॉप्स लगाई हैं उन्होंने, किस लिए? ताकि उनकी सॉइल को न्यूट्रिएंट्स मिल पाएँ बिना केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ किए हुए। और ये सक्सेसफुल भी हुआ है और वायबल भी हुआ है, बहुत अच्छे से ये चला है। ठीक है, तो मतलब क्या है, इनिशिएटिव्स लोगों के द्वारा ही या जो वहाँ की लोकल कम्युनिटीज़ है जो वहाँ काम करते हैं, जो वहाँ रहते हैं, उनके द्वारा ही लाए जा रहे हैं और वही सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल माने भी जा रहे हैं। In India, joint forest management programme furnishes a good example for involving local communities in the management and restoration of degraded forest. अब इंडिया में एक जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट प्रोग्राम है, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम। वो क्या कर रहे हैं, वो जो, अ, फॉरेस्ट को मैनेज करने का काम कर रहे हैं वो किस तरीके से कर रहे हैं कि वो लोकल कम्युनिटीज़ को वहाँ पे इन्वॉल्व कर रहे हैं कि आपका घर है, आपको इसको मैनेज करना है, जो, अ, फॉरेस्ट या जो लैंड डिग्रेड हो चुकी है और, अ, मतलब पहले से ही डिग्रेडेड है, डिग्रेड हो चुकी है, उसको वापस से रिस्टोर करना है, अच्छा बनाना है, उसको वापस से अच्छी करनी है, तो उसके लिए वो लोकल कम्युनिटीज़ को ये काम दे रहे हैं, लोकल कम्युनिटीज़ को ही इसके, इसके लिए, अ, इसका दायित्व दे रहे हैं। The program has been in formal existence since 1988 when the state of Odisha passed the first resolution for joint forest management. अब ये प्रोग्राम, अ, फॉर्मली कब एग्जिस्टेंस में आया, कब आया, अ, लागू कब हुआ ये? 1988 में, 1988 में, जब उड़ीसा की स्टेट ने जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए पहला रिजोल्यूशन पास कर दिया। मतलब कि सबसे पहले किसने किया था? उड़ीसा ने। जेएफएम मतलब joint forest management depends on the formation of local और village institutions that undertake protection activities mostly on degraded forest land managed by the forest department. वही चीज़ है कि ये क्या करते हैं कि लोकल कम्युनिटीज़ को या जो लोकल इंस्टीट्यूशंस हैं वो बनाते हैं और वहाँ पे क्या करते हैं, उन्हीं को काम देते हैं कि भाई आपको अपनी जो, अ, फॉरेस्ट लैंड है जो डिग्रेड हो चुकी है, जो ख़राब हो चुकी है, उसको सही बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए उसको और जो बाकी के का फॉरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करने का काम आपका है, आपको उसको प्रोटेक्ट करना है और उसका मैनेजमेंट कौन करेगी? फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करेगी।
In return, the members of the communities are entitled to intermediary benefits like non-timber forest produces and share in the timber harvested by successful protection. अब क्योंकि उनका घर है वो, ठीक है, एक तरीके से वो उसको, उसका संरक्षण कर रहे हैं, वो उसके लिए काम कर रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, डिग्रेडेड लैंड को रिस्टोर करने के लिए वो काम कर रहे हैं। तो इन रिटर्न उनको क्या मिल रहा है कि उनको वहाँ पे फॉरेस्ट प्रोड्यूस मिल रहा है। बेसिकली वहाँ पे वो फॉरेस्ट का जो प्रोड्यूस है उसको यूज़ कर पा रहे हैं, और उसका क्योंकि वो वहाँ पे उनका संरक्षण कर रहे हैं, उनको, उनका बचाव कर रहे हैं एक तरीके से, वही उनको, अ, पाल रहे हैं एक तरीके से, मतलब क्योंकि वो उनको बचा रहे हैं हर तरीके से, तो इसीलिए उस वो जो प्रोड्यूस प्रोवाइड करते हैं जो फॉरेस्ट, वो प्रोड्यूस भी कौन लेते हैं, फिर वो लोकल कम्युनिटीज़ ही लेती हैं। The clear lesson from the dynamics of both environmental destruction and reconstruction in India is that local communities everywhere have to be involved in some kind of natural resource management. तो ये क्लियर लेसन हमें मिल रहा है कि चाहे एनवायरनमेंट जब डिग्रेड हो रहा है और उसको रिस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत है, तो वहाँ पे हर जगह पे ही क्या है, लोकल कम्युनिटीज़ की, अ, इन्वॉल्वमेंट हर जगह पे ही ज़रूरी है, ताकि नेचुरल रिसोर्सेज का मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से किया जा सके, संरक्षण प्रॉपर तरीके से किया जा सके। But there is still a long way to go before local communities are at the center state deci-, in decision making. ठीक है, अब क्या है, लेकिन अभी भी अब जो हम लोकल कम्युनिटीज़ की बात करें, अभी प्रॉपर तरीके से इतना ज़्यादा काम कब कर पाएंगे जब इन्हीं के हाथ में काम दिया जा रहा है। लेकिन अभी क्या है कि इनको पूरी की पूरी, अ, जो पावर है वो डिसेंट्रलाइज नहीं की गई है। पावर अभी भी जो डिसीजन मेकिंग है वो अभी भी सेंटर या स्टेट के हाथ में है, तो इनको अभी थोड़ा, अ, माइल्स कवर करने हैं, क्योंकि अभी इनके, इनको पावर प्रो-, पूरे तरीके से नहीं मिले, तो इनको पूरे तरीके से पावर डिसेंट्रलाइज करने की, डिवॉल्व करने की ज़रूरत है। Except only those economical development activities that are people centric, environment friendly and ecologically rewarding. अब सिर्फ वही इकोनॉमिक या डेवलपमेंट करने के लिए एक्टिविटीज़ की ज़रूरत है कि डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के नाम पे फॉरेस्ट कट कर रहे हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कमर्शियल के नाम पे कर रहे हैं, तो वो चीज़ नहीं करनी है। अब सिर्फ इनके नाम पे करो काम, लेकिन इनके नाम पे वही काम करने हैं जो कि लोग, लोगों के लिए अच्छे हों, लोगों के हित में हों, ठीक है, जो एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, एनवायरनमेंट उससे डिस्ट्रक्ट ना हो और इकोनॉमिकली रिवॉर्डिंग हो। सिर्फ वही एक्टिविटीज़ करनी है, चाहे वो डेवलपमेंट के लिए हो, चाहे वो इकोनॉमिक के, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हो, राइट।
सो ये गाइस हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर टू हमारा forest and wild life resources finish हो चुका है। इजी चैप्टर है ना, काफ़ी इजी चैप्टर है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है इस चैप्टर में। बस सिर्फ क्या है, थोड़ा सा एक बार ओवरव्यू लेना है, अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप करनी है, बस कुछ नहीं है। पर तो फिर भी थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मतलब मेंस के पर्सपेक्टिव से मेनली इंपॉर्टेंट है। मेंस में पूछ मतलब हम इनको पॉइंट्स मेंशन किए जा सकते हैं जो इसमें कुछ कुछ मेंशनड है, ठीक है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में जो दिया गया है वो है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है। काफ़ी अच्छे फैक्ट्स इसमें दे रखे हैं। पहला तो क्या है, बायोडाइवर्सिटी या बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, उसकी डेफिनेशन दे रखी है। अब ये डेफिनेशन मेंस में यूज़ की जा सकती है और बहुत अच्छी डेफिनेशन है, बहुत अच्छा इंप्रेशन जाएगा। बायोडाइवर्सिटी और biological diversity is immensely rich in wildlife and cultivate species, diverse in form and function, but closely integrated in a system through multiple network of interdependencies. इसको नोट करके रख लीजिएगा साइड में, ठीक है। क्या होती है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जो कि वाइल्ड लाइफ और कल्टी स्पीशीज़ को कल्टीवेट करने में काफ़ी ज़्यादा रिच होती है, ठीक है। वो उसकी अलग अलग फॉर्म होते हैं, मतलब कि डाइवर्सिटी है, अलग अलग भिन्न भिन्न हमें उसकी जो है भिन्नता देखने को मिलती है, अलग अलग तरीके की देखने को मिलती हैं, उनका जो काम है या उनके जो फंक्शंस हैं, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से डिपेंडेंट है कि हमें वो मल्टीपल नेटवर्क, मतलब उनकी नेटवर्किंग, उनकी डिपेंडेंसी की वजह से उनके एक नेटवर्क बने हुए हैं जिससे कि वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड हैं, इंटीग्रेटेड है, जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। फिर है वैनिशिंग फॉरेस्ट, कि वैनिशिंग फॉरेस्ट क्या है होते हैं। The dimensions of deforestation in India are staggering. The forest and tree cover in the country is estimated to eight lakh seven thousand two hundred and seventy six square kilometre, which is twenty four point five six percent of the total geographical area, जिसमें डेंस फॉरेस्ट 12.4% है, ओपन फॉरेस्ट 9.26% है और मैंग्रोव 0.15% है, ठीक है। मतलब कि डिफॉरेस्टेशन कितना ज़्यादा है उसकी डायमेंशंस बहुत ही ज़्यादा चौंका देने वाली है, ठीक है। हमारी कंट्री में हमें काफ़ी देखने को मिलता है कि 24.5% हमें फॉरेस्ट और ट्री कवर देखने को मिल रहा है, लेकिन वो ज़्यादा होना चाहिए, काफ़ी कम फिर भी है, ठीक है। According to the state of forest report, the dense forest cover has increased in since 2017. अब 2017 से हमें ये फिर स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट ने बताया कि 2017 से इस पे अब ध्यान दिया जा रहा है, तो अब ये फॉरेस्ट जो कवर है वो इंक्रीज होता जा रहा है। और ये 2021 की रिपोर्ट भी आई है, उसमें भी हमने ये चीज़ देखी कि फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है काफ़ी।
However, this apparent increase in the forest cover is due to conservation measures, management interventions and plantation, etcetera by different agencies. अब ये फॉरेस्ट कवर इंक्रीज क्यों हुआ है? क्योंकि इनको सं, इनका संरक्षण करने पे ध्यान दिया गया है, ठीक है, इनका मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से किया गया है, प्लांटेशन पे ध्यान दिया गया है। सिर्फ एक एजेंसी, एक गवर्नमेंट एजेंसी या डिपार्टमेंट के द्वारा नहीं, बल्कि मल्टीपल एजेंसीज, मल्टीपल डिपार्टमेंट्स के द्वारा इस पे ध्यान दिया गया है, इसीलिए आज हमें ये फॉरेस्ट कवर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। तो वैनिशिंग फॉरेस्ट बेसिकली क्या है कि डिफॉरेस्टेशन है, मतलब कि वन जो है लुप्त होने, लुप्त हो रहे हैं जो, तो मतलब डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा हो रहा है, बट अब हम इस पर काम कर रहे हैं और हम अपने फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज कर रहे हैं। फिर बात की है इन्होंने एशियाटिक चीता की, ठीक है, एशियाटिक चीता जो आई थिंक हमने बात की थी शायद से एक्सटिंक्ट है, आई थिंक वो एक्सटिंक्ट हो चुका है एशियाटिक चीता। तो वेयर did they go, कहाँ चले गए एशियाटिक चीता? The world's fastest land mammal, the cheetah, is a unique and specialized member of the cat family and can move at the speed of 112 kilometer per hour. मतलब एक घंटे में 112 किलोमीटर तक भाग सकता है ये, कितना ज़्यादा फास्ट मैमल है और ये लैंड मैमल है, ठीक है। तो ये एक कैट की फैमिली का ही एक स्पेशलाइज्ड मेंबर हमें देखने को मिलता है। The cheetah is often mistaken for a leopard. Leopard हमें देखने को मिलता है तो हम उस लेपर्ड को क्या कह देते हैं कि ये चीता है, बट एक्चुअल में वो चीता नहीं है, वो एक लेपर्ड है। Its distinguishing marks are the long tear drop shaped lines on each side of the nose from the corner of its eyes to its mouth. तो अब ये लेपर्ड और चीता में क्या है कि डिस्टिंग्विशिंग है, वो अलग-अलग हैं, जिससे इन्होंने वो डिस्टिंग्विश बता रखा है कि हम चीता को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं उसकी वो लाइनिंग से। Prior to the twentieth century, cheetahs are widely distributed throughout Africa and Asia. मतलब 20वीं शताब्दी से पहले हमें क्या देखने को मिल रहा था कि चीता जो है हमें, अ, पूरे अफ्रीका और एशिया में बहुत अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड थे, मतलब बहुत दूर दूर तक डिस्ट्रीब्यूटेड थे, हमें पूरे अफ्रीका एशिया में हर जगह देखने को मिलते थे चीता। Today the Asian cheetah is nearly extinct due to a decline of available habitat and prey. The species declared extinct in India long back in 1952। ठीक है, अब ये जो स्पीशीज है एशिया, एशियन, अ, चीता है, एशियाटिक चीता, इसको 1952 में एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया था और आज भी अगर हम बात करें तो ये एक्सटिंक्ट ही है, क्योंकि इसका जो हैबिटेट, अ, इसका हैबिटेट डिक्लाइन हो चुका है और इसके जो शिकार हैं इसको शिकार नहीं मिले तो उसकी वजह से इसकी पॉपुलेशन कम होती चली गई और आज के टाइम पे ये क्या है, एक्सटिंक्ट है, विलुप्त हो चुका है। ठीक है, नेक्स्ट है, are colonial forest policies to be blamed. अब जैसे हमने चैप्टर के बीच में भी बात की थी कि ये जो फॉरेस्ट का डिप्लीशन हो रहा है, फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन हुआ है, ठीक है, या वाइल्ड लाइफ पे हमें वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज डिप्लीशन हमें देखने को मिला है, तो उस पर कॉलोनियल जो रूल था उसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा डैमेज देखने को मिला। ये हमने चैप्टर के बीच में पढ़ा था क्यों, क्योंकि उनकी जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ थी उसकी वजह से उन्होंने बहुत ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन किया और उन्होंने क्या किया, डिफॉरेस्टेशन के साथ साथ जैसे जो वाइल्ड लाइफ थे कि उनके गेम्स हुआ करते थे कि ये उनके लिए एक प्ले था, खेल था, वाइल्ड लाइफ जैसे लायन है, टाइगर्स हैं, चीता है, उनको मारना, तो वो भी था जिसकी वजह से वाइल्ड लाइफ भी, वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज भी काफ़ी ज़्यादा हमें डिप्लीट होते हुए देखने को मिले। तो अब यहाँ पे वही क्वेश्चन आ रहा है कि क्या एक्चुअल में जो क्योंकि क्या हुआ था, जो ब्रिटिश टाइम पे कॉलोनियल रूल में फॉरेस्ट की कुछ पॉलिसीज लाई गई थी, नीतियाँ लेके आए गए, लेके आए थे वो, तो क्या उन नीतियों का ब्लेम है, मतलब उन नीतियों को क्या हम आ, कसूरवार ठहरा सकते हैं, दोषी ठहरा सकते हैं कि हाँ उन्होंने जो नीतियाँ थी वो सही नहीं बनाई और उसका डैमेज हमें आज भी देखने को मिल रहा है, मतलब उसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिली। So some of our environmental activists say that the promotion of a few favoured species in many parts of India has been carried through the ironically termed enrichment plantation, in which a single commercially valuable species was extensively planted and other species eliminated. अब कुछ एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट जो हैं वो क्या कहते हैं कि उनके उस टाइम पे क्या किया गया कि कुछ ऐसी स्पीशीज़ जिनको ज़्यादा फेवर किया गया क्योंकि उनसे उनको ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा था, तो उन्होंने वहाँ पे क्या किया कि एक जैसे एक प्लॉट ऑफ लैंड पे एक ही स्पीशीज़ को ग्रो करो, जैसे एक ही क्रॉप को ग्रो करो, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें तो कॉलोनियल रूल में क्या किया था, उनको टिम्बर की रिक्वायरमेंट होती थी भाई, जैसे रेलवे लाइंस वो बना रहे थे तो वुड ब्लॉक्स लॉग्स बनाने होते थे उनको, वुड लॉग्स चाहिए होते थे ट्रैक बनाने के लिए, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, टिम्बर की ज़्यादा टिम्बर लगवा रहे थे वो फॉरेस्ट, ठीक है, टिम्बर फॉरेस्ट की उनको ज़रूरत थी। तो क्या किया उन्होंने कि कुछ स्पीशीज़ को फेवर किया उन्होंने जिनकी उनको ज़रूरत थी, और उसी को पूरा का पूरा एक प्लॉट ऑफ लैंड पे एक जगह पे उसी को पूरा लगा रहे हैं, जिसको उन्होंने बहुत अच्छे से टर्म कर दिया कि ये एनरिचमेंट प्लांटेशन है, कि एनरिच करने के लिए प्लांटेशन को, और बाकी की सारी स्पीशीज़ को उन्होंने वहाँ से हटा दिया। बट एक्चुअल में क्या वो एनरिचमेंट प्लांटेशन थी? नहीं थी, क्योंकि उन्होंने बाकी की स्पीशीज़, एक स्पीशीज़ तो लगाई वो तो ठीक है, लेकिन बाकी की भी तो हटा दी, वो भी तो देखो। For instance, teak monoculture has damaged the natural forest in South India and chir pine plantations in the Himalayas have replaced the Himalayan oak and rhododendron forest. अब हिमालयाज में क्या किया, जैसे कि और टीक मोनोकल्चर लगाया गया, टीक लगाई गई, ठीक है, और उसने क्या कर दिया, जो नेचुरल फॉरेस्ट थे उनको बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया और जो हिमालयन ओक था और रोडोडेंड्रॉन फॉरेस्ट थे उनको बिल्कुल ही रिप्लेस कर दिया। उससे क्या हुआ, सॉइल ख़राब हुई, फॉरेस्ट ख़राब हो गया, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बताऊं, एक बार क्या हुआ था कि ओपियम की बात करें तो ओपियम की भी खेती करवाई गई थी कि पूरे पूरे प्लॉट पे आप ओपियम की खेती करो या उस पर इतने लैंड पे आपको ओपियम की खेती करनी है। तो वो ओपियम की खेती पे क्या हो रहा था, अब उसकी जगह ओपियम की खेती करने की वजह से क्या हो रहा था कि बाकी के क्रॉप्स को वो नहीं वहाँ पे लगा पा रहे हैं, और ओपियम क्या कर रही थी, वो सॉइल को डैमेज करती थी, उसकी फर्टिलिटी कम हो जाती थी कि वहाँ पे फिर दूसरी क्रॉप लगती भी नहीं थी। तो क्या थी ये, इससे प्रॉब्लम ही तो क्रिएट हुई, तो हम उसको ब्लेम कर सकते हैं, ठीक है। फिर है the Himalayan yew. Himalayan yew क्या है, एक मेडिसिनल प्लांट है। अब ये ट्रबल में है। The Himalayan yew is a medicinal plant found in various parts of Himachal Pradesh and Arunachal Pradesh. A chemical compound called Taxol is ext- extracted from the bark, needles, twigs and roots of this tree, and it has successfully used to treat some cancers. The drug is now the biggest selling anti-cancer drug in the world. अब क्या ये एक मेडिसिनल प्लांट है जो हमें हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश के कुछ पार्ट्स में देखने को मिलता है। अब यहाँ से हमें एक कंपाउंड मिलता है, इसकी बार्क से या ट्विग से, रूट से, नीडल से क्या मिलता है हमें, एक टैक्सोल मिलता है। और ये टैक्सोल किसके लिए यूज़ किया जाता है, कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब क्योंकि कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, अब कैंसर को क्या माना जाता है, डेडली डिजीज़ है, तो उसके लिए अब एंटी कैंसर ड्रग के रूप में इसको बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। और क्योंकि अब बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है तो बहुत क्या हो रहा है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन। तो क्या होगा, ये थ्रेट में आ गया, ये ट्रबल में आ गया। तो अब thousands of yew trees have dried up in various parts, मतलब एक दशक में ही, दस सालों में ही थाउजेंड्स ऑफ ऐसे पेड़ हैं जो कि सूख चुके हैं, ठीक। नेक्स्ट है हमारा प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर जो चलाया गया था टाइगर के संरक्ष टाइगर को संरक्षित करने के लिए सरकार के द्वारा चलाया गया था। तो tiger is one of the key wildlife species in the faunal web, right. In 1973 the authorities realized that the tiger population has dwindled. मतलब क्या है कि एक सेंचुरी के अंदर क्या हो गई है, 1973 में ये देखा गया कि जो टाइगर की पॉपुलेशन है वो पचपन हज़ार से अट्ठारह सौ सत्ताईस हो गई है, कितनी ज़्यादा कम हो गई। तो अब इसका संरक्षण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। अब ये कौन सी कैटेगरी में आ गया, एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ गया अगर हम उसके हिसाब से देखें तो। अब इसको, अब ये 1800 स्पीशीज़ को भी अगर कंजर्व कर नहीं किया गया तो ये क्या हो जाएगी, ये भी ख़त्म हो जाएगी और विलुप्त हो जाएगी। तो उस टाइम पे प्रोजेक्ट टाइगर लाया गया। तो अब इसके क्या करना पड़-, पड़ेगा, अभी एंडेंजर्ड कैटेगरी में है तो अब इसको सही रखने के लिए, एक्सटिंक्ट ना होने के लिए हमें क्या करना है, इसके थ्रेट्स देखने कि ये फैक्टर्स क्या है जिसकी वजह से ये कम हो रही है। तो इसके फैक्टर्स देखें कि इतनी जो न्यूमरस पॉपुलेशन थी वो क्यों कम हो गई? क्योंकि पोचिंग हो रही है, ट्रेड के लिए यूज़ किया जा रहा है, उसका हैबिटेट कम होता जा रहा है, ठीक है, हैबिटेट मतलब उसको जो घर है वो कम होता जा रहा है, उसके शिकार कम होते जा रहे हैं। और उसकी वो क्यों हो रहा है? क्योंकि ह्यूमन की पॉपुलेशन इंक्रीज होती जा रही है और वो उनके घर में एनक्रोच कर रही है। तो अब इन्हीं को क्या करना की ज़रूरत है, इनको इन फैक्टर्स को रिड्यूस करना है, ठीक है। उसी के साथ साथ अब जो टाइगर की स्किन है, उनकी बोन्स है, उनको भी मेडिसिनल यूजेस के लिए, ट्रेडिशनल मेडिसिन के तौर पे उनको यूज़ किया जा रहा था, स्पेशली कहाँ पे, एशियन कंट्रीज़ में, ठीक है। तो वहाँ पे जो टाइगर पॉपुलेशन है, अब मैंने जो बताया कि अब वो ऐसी सिचुएशन में आ गई है कि एंडेंजर्ड में, कि अब वो विलुप्त होने के कगार पे है। Since India and Nepal provide habitat to about two-thirds of the surviving tiger population in the world, these two nations become prime targets for poaching and illegal trading. अब क्योंकि इंडिया और नेपाल में हमें इनका हैबिटेट ज़्यादा देखने को मिलता है, मतलब कि पूरे वो विश्व की, दुनिया भर की दो तिहाई, two thirds of the surviving population हमें यहाँ देखने को मिलती है, तो यहीं पे सबसे ज़्यादा टारगेट होते हैं ये पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग के लिए। तो इसके लिए प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया। तो Project Tiger was one of the well publicised wild campaign wild life campaigns in the world, जो कि 1973 में लॉन्च किया गया। It was not only viewed as an effort to save an endangered species but with equal importance as a means of preserving biotopes of sizeable magnitude. अब ये किसके लिए, ये क्या देखा गया कि एक एफर्ट सिर्फ टाइगर को ही बचाने के लिए नहीं है, बल्कि इस तरह के तरीके से और भी जो स्पीशीज़ है ऐसे ही लेवल पे उनके लिए भी ये काम किया जाए। तो इसके लिए क्या किया, कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में, अब ये इंपॉर्टेंट है नोट करने वाले, Corbett National Park Uttarakhand, Sundarban National Park West Bengal, Bandhavgarh Madhya Pradesh, Sariska wildlife Rajasthan, Manas Tiger Reserve Assam and Periyar Tiger Reserve Kerala. ये कुछ टाइगर रिजर्व्स हैं इंडिया में, ठीक है, जिन जिनमें हमें बात की गई भाई टाइगर को कंजर्व करने के लिए, मतलब टाइगर रिजर्व्स बनाए गए, ठीक है। तो ये था प्रोजेक्ट टाइगर। अब गौतम बुद्ध ने forty four eighty seven BC में कुछ एक कोट दिया था। उन्होंने क्या कहा था, the tree is a peculiar organism of unlimited kindness and benevolence and makes no demand for its sustenance and extends generously the product of its life activity. It affords protection to all beings, offering shade even to the axemen who destroy it. बहुत ही अच्छी लाइन है, यूज की जा सकती है। क्या उन्होंने कहा है कि ये एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, पेड़ एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि जिसके पास काइंडनेस अनलिमिटेड है, मतलब अनलिमिटेड, इतना अच्छा है ये कि ये कोई किसी से डिमांड भी नहीं करता कि मुझे ये दो या वो दो अपने जीने के लिए, अपने सस्टेनेंस के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, ये खुद ब खुद करता है। और ये इतना काइंड है कि जो पर्सन या एक्समैन जो इसको काटने के लिए आता है, ये उसको भी छाया प्रदान करता है, उसको भी ये शेड प्रोवाइड करता है। तो इसको हम काट दे तो कितनी बुरी बात है, इसको बचाना ज़रूरी है, ठीक है।
उसके बाद अभी हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्या है? सेक्रेड ग्रूव्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, a wealth of diverse and rare species. अभी सेक्रेड ग्रूव्स क्या हैं? Natural worship is an age old tribal belief based on the premise that all creations of nation have nature have to be protected. अभी ट्राइबल बिलीफ है, हमें ट्राइबल जो कम्युनिटीज़ है वहाँ पे हमें बेसिकली देखने को मिलते हैं कि नेचर की वर्शिप करनी है बहुत सालों से, कि भाई जो नेचर है वो मतलब नेचर की जो भी क्रिएशन है उसको संरक्षित करना, उसका ध्यान रखना, प्रोटेक्ट करना हमारा काम है। Such beliefs has preserved several virgin forest in pristine form called sacred groves, the forest of gods and goddesses. तो इसके लिए कुछ फॉरेस्ट को क्या किया गया, प्रिजर्व करके रखा, उनको प्रोटेक्ट करते हैं और क्या उनको माना जाता है, सेक्रेड ग्रोव्स हैं, कि ये जो पेड़ है ये भगवान का है, मतलब कि गॉड या गॉडेसेस का है, देवी देवताओं का है। These patches of forest or parts of large forest have been left untouched by the local people and any interference with them is banned. अब इनको कोई हाथ नहीं लगाता, इनकी सिर्फ पूजा की जाती है, इनको कोई हाथ नहीं लगाता और इसमें कोई भी इंटरफेरेंस बैन की गई है। Certain societies revere a particular tree which they have preserved from time immemorial. The Mundas and Santhal of Chota Nagpur region worship Mahua and Kadam trees. ठीक है, तो क्या है ये इंपॉर्टेंट है, मुंडाज और संथाल ट्राइब्स कहाँ की है, छोटा नागपुर रीजन की है, तो इनका सेक्रेड ग्रोव कौन सा है, ये किस को वर्शिप करते हैं, पूजा करते हैं, महुआ और कदम ट्रीज की। फिर जो उड़ीसा और बिहार की ट्राइबल्स हैं वो टैमरिंड और मैंगो ट्रीज़ की पूजा करते हैं अपनी, जब भी उनके वहाँ पे कोई शादी होती है, वेडिंग्स टाइम पे उनकी पूजा करते हैं। To many of us peepal and banyan trees are considered sacred. ठीक है, काफ़ी लोगों के लिए जो पीपल का ट्री होता है और जो बनियन केले का पेड़ होता है उसको भी सेक्रेड माना जाता है, उसकी भी पूजा की जाती है। Indian society comprises several cultures, each with its own set of traditional methods of conserving nature and its creation. अब क्योंकि हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, बहुत सारे कल्चर है, अलग अलग कल्चर है लोगों के, तो उसी हिसाब से उनकी कुछ ट्रेडिशनल वैल्यूज़ और कुछ उनका ट्रेडिशनल मेथड्स हैं जिससे कि वो अपने नेचर को और उसकी जो क्रिएशंस है उनको कंजर्व करते हैं, अपने अलग अलग तरीके से प्रोटेक्ट करते हैं। Sacred qualities are often ascribed to springs, mountain peaks, plants and animals which are closely protected. अब ये क्या है कि प्रोटेक्ट करने के लिए किनको भी मतलब प्रोटेक्ट किया जाता है सेक्रेड क्वालिटीज़ में, जो स्प्रिंग है या माउंटेन पीक्स हैं, कुछ पेड़ पौधे हैं, जानवर हैं, उनको भी प्रोटेक्ट किया जाता है। You will find troops of macaques and langurs around many temples. मंदिरों के आसपास हम देखते हैं ना कुछ मकाउज या लंगूर, जो बंदर होते हैं ना, बंदर की टाइप होते हैं लंगूर, वो हमें देखने को मिलते हैं। They are fed daily and treated as a part of temple devotees. कि जो वहाँ पे भक्त जाते हैं वर्शिप करने, पूजा करने, तो वो इनको रोज़ खाना देते हैं और मंदिर का ही एक पार्ट समझते हैं, वो उनको खाना देते हैं।
In and around Bishnoi villages in Rajasthan, herds of black buck, nilgai and peacocks can be seen as an integral part of the community and nobody harms them. कि राजस्थान का जो बिश्नोई गांव है उसके आसपास हमें झुंड के झुंड देखने को मिलते हैं, नील गाय है और मोर है, ब्लैक बक है, चिंकारा, तो वो क्या है, वो वहाँ पे रहते हैं, हमें झुंड के झुंड देखने को मिलते हैं, कोई उनसे डरता नहीं है, ना वो इनसे डरते हैं, लोगों से डरते हैं, ना लोग उनसे डरते हैं, ना वो एक दूसरे को हार्म पहुँचाते हैं। वो एक पार्ट है कम्युनिटी का, जैसे लोग वहाँ पे रहते हैं ऐसे ही वो भी वहाँ पे रहते हैं, वो कोई एक दूसरे को हार्म नहीं पहुँचाते, ठीक है। तो ये क्या है, सेक्रेड ग्रोव्स हैं जिनकी वर्शिप करते हैं और हर एक कम्युनिटी अपने अलग तरीके से करती है, राइट। तो ये थे कुछ important facts and this was all for this chapter guys. बहुत ईजी चैप्टर है, फिर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Till then have a great day, thank you so much, have a great day ahead, जय हिंद।